हाय फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक कॉल आया है कस्टमर का और उनका कहना यह है कि उन्होंने plumber से कनेक्शन करवाया है सरकारी नल का। तो उन्होंने क्या किया है कि plumber ने वहाँ से कनेक्शन कर दिया service line से। जब उनको बाउंड्री के अंदर से पाइप अंदर डालना था तो उन्होंने हैमर मशीन का यूज किया और उनको दीवार को सुराख, दीवार में जो सुराख किया तो उसमें क्या हुआ कि जैसे उन्होंने सुराख किया तो वहीं पर बिजली की पाइप जा रही थी जो मोटर का कनेक्शन था, और जो हैमर की जो बिट थी उस वायर में लिपट गई और पूरा वायर उसका डैमेज कर दिया, कनेक्शन ख़त्म कर दिया मोटर का। अब उनकी मोटर नहीं चल रही है तो उन भाई का हमारे पास कॉल आया है कि समय भाई आएँ और हमारे ये प्रॉब्लम हो गई है, हाँ, आप इसको सही करें। तो हम उसको साइड पर ही जाकर सही करेंगे। आपके घर में इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो आप भी उसको सही कर पाएंगे। आपको करना कुछ नहीं है, चैनल सब्सक्राइब करना है और आपके नॉलेज वाली जो वीडियो है उसको देखना है, बस करना इतना ही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। क्योंकि छोटी-छोटी आपके घर में कुछ ना कुछ कमियां होती हैं, जैसे मान लीजिए आपकी प्रेस ख़राब है, सीलिंग फ़ैन का स्पीड कम आ रही है, या फिर गीजर में कोई प्रॉब्लम आ रही है, वॉशिंग मशीन में ड्रेन की प्रॉब्लम है, पानी नहीं निकल रहा है, अपने आप निकल जाता है या फिर निकलता ही नहीं है। तो इनकी छोटी-छोटी इस तरह की काफ़ी सारी वीडियो मैं इस चैनल पर लाता रहता हूं। अगर आपका घर में कोई भी मतलब कोई भी उपकरण खराब हो जाता है तो उसके बारे में आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका आपको जवाब देंगे। या फिर इस चैनल पर आप सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी सारी नॉलेज वाली वीडियो होम में जो हमारे डिवाइस यूज होते हैं उनकी मिल जाएगी। तो दोस्तों मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel technical samay। तो बिना समय गवाए तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहले plumber ने ये जो सुराख है नीचे किया था जो लाइट के तार में आ गया। आप देख सकते हैं, आप यहाँ पर पीवीसी का पाइप आपको दिखाई दे रहा होगा और इसमें एक वायर है। पहले तो जो ये वायर थी सारी लिपट गई, इसका इस तरह से हाल हो गया है। आप देख सकते हैं जितना भी तार था सारा इसमें राउंड हो गया है और ख़राब हो गया है, लेकिन एक वायर इसमें दिख रहा है अभी हमें। और ये कनेक्शन यहाँ पर आ रहा था मोटर के लिए अंदर सॉकेट, और बोर्ड इसका साइड में था। तो अब ये ये हमने खोल लिया है, ये बोर्ड भी खोल लिया है और इसके वायर भी हमने यहाँ से कुछ निकाल लिए हैं जितने निकले हैं। लेकिन एक साइड में इसका एक वायर बचा हुआ है और ये वायर यहाँ से आ रहा है। यहाँ पर जॉइंट था जिसकी वजह से यहाँ से टूट गया। अगर इसमें जॉइंट नहीं होता, लंबा वायर होता तो इसमें हमको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती थी। लेकिन यहाँ क्या है कि अभी ये अटका हुआ है और एक वायर ये है और दूसरा इस जो ये नीला टेप लग रहा है इसमें था। तो इनको हम क्या करेंगे, नया वायर डालेंगे इसमें और आपको बताएंगे किस तरीके से डालना था। यहाँ से ये ऑन होता है, इधर से ऑन होता है और अंदर की तरफ से इस तरीके से लगा रखा था। तो एक वायर जिसमें ये आ रहा था उसमें हमने इसको वायर को बांध दिया है और दूसरी साइड से हम खींचेंगे। लेकिन जब हम यहाँ खींच रहे हैं तो ये खींच नहीं रहा, तो इसका मतलब पाइप में कुछ और अटका हुआ है। तो पाइप को हम हल्का सा यहाँ से तोड़ेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाइप हमने तोड़ा है, तो यहाँ पर इसमें कुछ सीमेंट के कंकर फंसे हुए हैं पाइप में। तो इस तरीके से इनको साफ़ कर लें, निकाल लें और जब ये निकल जाएं तो आप देखें इस तरीके से, तो फिर अब वायर को आप हल्का सा हिला कर देखें। तो अब मैं क्या करूँगा, दूसरी साइड जाकर इसको वायर को खींचूँगा। तो अभी आप यहाँ देख सकते हैं ये वायर अंदर चला जाएगा दूसरी तरफ। और अगर आप वायर नहीं है तो वायर डालने के लिए एक स्प्रिंग वायर आती है जिसको हम पर्दे के लिए यूज करते हैं, उस वायर को भी डालकर उससे भी आप खींच पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर लाइट आपको बंद रखनी है, चालू लाइट में काम नहीं करना है, क्योंकि कहीं से भी कोई वायर में करंट आ सकता है। तो यहाँ पर आप ये वायर खींच देंगे उधर की तरफ और बचा हुआ टुकड़ा हम डाल देंगे मोटर की तरफ। तो ये वायर हमने यहाँ पर खींच दिया है और आप यहाँ देख सकते हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे ये पीले वायर आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इनमें जो ये दो टुकड़े हैं, एक तो ये ये एक टुकड़ा ये दिख रहा है, एक लंबा है, इन दोनों वायरों को जोड़ देंगे और यहाँ पर हम इसमें सॉकेट लगा देंगे जो हमने खोला है मोटर का, और फिर हम आपको इसको चला कर दिखाएंगे। दोस्तों अगर आपके साथ ऐसा कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो आप उसको इजीली सही कर पाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको शर्त ये होती है कि उसमें आपको देखना है कितने वायर है, कैसे कनेक्शन जा रहे हैं, इसका विशेष ध्यान रखना है। अगर आप इसका ध्यान नहीं रखेंगे तो आपको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो यहाँ पर क्या है कि ये दो ही वायर थे इसलिए हमको परेशानी नहीं आई। अगर इसमें काफ़ी सारे वायर होते तो हमको काफ़ी प्रॉब्लम आती। तो उस कंडीशन में अगर काफ़ी वायर होते हैं तो आपको क्या है, पहचान करनी होती है सब वायर की, कौन सा वायर कहाँ से आ रहा है और कौन सा वायर कौन सा है। तो उसके हिसाब से आप नई नए वायरिंग उसमें डालते तब जाकर वो फॉल्ट सही होता। लेकिन यहाँ पर इसमें दो ही वायर आ रहे थे इसलिए हमसे ये इजीली फॉल्ट सही हो गया। अगर ये नहीं होता तो इसमें हमको क्या है कि पूरा कंप्लीट जहाँ से स्विच बोर्ड है वहीं से इसमें वायर लेके आना पड़ता। तो यहाँ पर हमने इसको कस देंगे इस बोर्ड को, और बोर्ड को कसने के बाद हम आगे वायर जोड़ेंगे, फिर आपको इस मोटर को चला कर दिखाएंगे। दोस्तों इस तरीके से भी आप सही कर पाएंगे, लेकिन आपको क्या है कि सबसे पहले फेस का ध्यान रखना होता है। फेस आपका स्विच से कंट्रोल होना चाहिए। और दूसरा, आप जब भी काम करते हैं तो लाइट बंद कर कर करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कोई फेस कहीं से आ जाता है और हमको उसका पता नहीं होता, तो वो फेस लगने से हमको करंट लग सकता है। तो इसका आप विशेष ध्यान रखें। इस बोर्ड को हम यहाँ पर कस देंगे और बोर्ड कसने के बाद हम आगे जहाँ पर हमने वायर निकाला है वहाँ पर हम इसको वायरों को कनेक्शन करेंगे और वायर कनेक्शन करके फिर मैं आपको इस मोटर को चला कर दिखाऊंगा। इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आपके साथ क्रिएट हो जाती है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उस पर वीडियो बनाएंगे और आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर एक नीली टेप लग रही है, एक वायर ये था और दूसरा ये ये है। और ये वायर था जो पीला वाला वायर हमने खींचा था वो थोड़ा सा छोटा पड़ गया, इसमें हमने क्या है कि टुकड़ा लगाया है रेड कलर का। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन दोनों वायरों को जोड़ देंगे और इन पर टेप करके अच्छे तरीके से उनको पाइप के अंदर ही डाल देंगे। दोस्तों जो पाइप होती है और इसका वायर होता है तो उसमें जो जोड़ आप कम से कम दें और जोड़ ऐसी जगह दें जहाँ पर आप उसको दोबारा रिपेयर कर सकें। यहाँ पे हालांकि ये वायर क्या है कि बिल्कुल किनारे पे ही है जो उसका हमने लाइट का जो दिया है, लेकिन फिर भी हमने उसमें तार इसलिए जोड़ दिया कि हमने पीछे की तरफ थोड़ा सा खींच लिया एक्स्ट्रा, कभी हमको आगे पीछे करना पड़ जाए सॉकेट में तार वगैरह, तो इसलिए हमने इसमें और तार जोड़ दिया है।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको ये फॉल्ट सही करके बताया। अगर आपके यहाँ पर इस तरह का कोई फॉल्ट हो जाता है तो आपको सबसे पहले क्या है कि मेन लाइट बंद करनी है और उसके बाद वायरों को टच करना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि फेस कंट्रोल नहीं होता है, फेस डायरेक्ट होता है, तो उससे आपको करंट लग सकता है। और इलेक्ट्रिक का कोई भी अगर आप काम करते हैं तो उसमें सबसे पहले आपको फेस का ध्यान रखना होता है, फेस कंट्रोल है या नहीं है, और टेस्टर से आप पहले चेक करें उसमें फेस तो नहीं आ रहा है, तब वायर को टच करें। और दूसरा ये है कि आप जूते पहन के काम करें, नंगे पैर बिल्कुल ना करें, क्योंकि अर्थिंग बनता है। अगर आप करंट का करंट का तार आपके लग जाता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर आपने जूते पहने हुए हैं तो। अगर आप नंगे पैर होते हैं तो अर्थिंग पूरा बन जाता है, जिससे आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो मैं तो यही कहूँगा, सबसे पहले तो लाइट बंद कर कर आप काम करें बिजली का, और दूसरा ये है कि अगर लाइट चालू में काम करते हैं तो जूते ज़रूर पहन कर करें, इससे अर्थिंग नहीं बनता है। और वायर को चेक करें कौन सा फेस है कौन सा न्यूट्रल है, उसके हिसाब से काम करें। बाकी आपको नॉलेज है तो आप अपने तरीके से काम कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो इस चैनल पर आपको मिल जाएंगी। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जवाब देंगे आपको कमेंट के थ्रू, या फिर आपसे कॉल पर भी बात करेंगे, या फिर अच्छा आपका कमेंट होगा और काफ़ी लोगों को इस तरह की प्रॉब्लम आती होगी तो उस पर हम वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।